ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, Astro samadhan यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मिथुन राशि वालों, हो जाओ तैयार, क्योंकि अब आपको न्याय के देवता, कर्म फलदाता भगवान shanidev के आशीर्वाद से 11 नवंबर से 17 नवंबर यानी कि नवंबर माह के इन सात दिनों में मिलने वाली है बहुत बड़ी तूफानी खबर। जहां दोस्तों आपको बता दें, भगवान shanidev आपके ऊपर इन सात दिनों में सबसे अधिक मेहरबान रहने वाले हैं, जिससे आपको भगवान shanidev के आशीर्वाद से 11 नवंबर से 17 नवंबर यानी कि इन सात दिनों में मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जहां दोस्तों आपको बता दें, इन सात दिनों में शनि का शश योग, काल सर्प योग जैसे शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें आपको इन सात दिनों में बहुत बड़ी तूफानी खबर मिलने वाली है। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको हर हाल में मिलकर रहने वाली है भगवान shanidev के आशीर्वाद से। तो दोस्तों, कौन कौन सी वे बड़ी खुशखबरियां इस वीडियो में हम आपको वही बताने वाले हैं, इसलिए शुरू से अंत तक वीडियो को आप पूरा देखें, बिल्कुल भी वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाली है। या दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान shanidev के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक करें और सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय shanidev अवश्य लिखें, जिससे भगवान shanidev का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं किस प्रकार रहेगा आपकी राशि वालों के लिए भगवान shanidev के आशीर्वाद से 11 नवंबर से 17 नवंबर यानी कि सात दिनों का यह महत्वपूर्ण समय। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है। आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम भगवान shanidev का भी आता है। भगवान shanidev सर्वोच्च न्यायाधीश हैं और भगवान shanidev अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं। भगवान shanidev सूर्यपुत्र और कर्म फल के दाता माने जाते हैं। और आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान shanidev ही हैं। shanidev को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बात तो यह है कि भगवान shanidev प्रकृति में संतुलन बनाकर रखते हैं और ये सभी के साथ उचित न्याय करते हैं। भगवान shanidev की जिस इंसान पर कृपा हो जाती है उस पर कोई भी परेशानी नहीं होती। जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, भगवान shanidev उन्हीं को दंड देते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि अब भगवान shanidev की कृपा आप लोगों पर होने वाली है। जी हां दोस्तों, आपके ऊपर भगवान shanidev बहुत ज्यादा प्रसन्न हो गए हैं। अब आपके जीवन में किसी भी चीज की कोई कमी भगवान shanidev के आशीर्वाद से नहीं होगी। जी हां दोस्तों, आप लोगों पर भगवान shanidev की विशेष कृपा होने वाली है। भगवान shanidev की कृपा से आपके लिए ये दिन बहुत ही अच्छे दिन रहने वाले हैं, जिससे आपके सभी दुख दर्द खत्म हो जाएंगे। परिवार में धन दौलत और सुख समृद्धि बढ़ेगी। जीवन साथी के साथ प्रेम संबंध और भी मजबूत होंगे। आप लोगों के लिए यह समय बहुत ही शुभ समय चल रहा है। आप लोगों के लिए नई नौकरी मिलने के योग बन रहे हैं। अचानक धन में बढ़ोतरी होगी। आर्थिक पक्ष भी काफी मजबूत होता हुआ इन दिनों दिखाई दे रहा है। धन संबंधित मामलों में आपको बहुत ज्यादा इन दिनों लाभ मिलेगा। परिस्थिति में कुछ बड़ा सुधार देखने को आपको मिल सकता है। पारिवारिक मित्रों के साथ समय सुख में इन दिनों व्यतीत होगा। आय के नए स्रोत बनेंगे। स्थायी संपत्ति के बड़े सौदे इन दिनों हो सकते हैं। आपको भविष्य में बड़ा लाभ मिलने के संकेत बन रहे हैं। आप मानसिक रूप से भी खुशी इन दिनों महसूस कर सकते हैं। बैंकिंग क्षेत्र से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अब खात्मा होगा। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। समय समय पर आपके जीवन में होने वाले बड़े बदलाव आपके लिए बेहद ही आनंददायक रहेंगे। आपको नई खुशखबरी मिलने की अब संभावनाएं नजर आ रही हैं। स्वास्थ्य पर आपको विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। साथ ही साथ वाहन भी आप बहुत ही सावधानी पूर्वक चलाएं। आपकी अचानक अब किस्मत इन दिनों चमकने वाली है। आप अपने जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत करेंगे। अचानक आपको भारी धन लाभ होने की संभावना इन दिनों नजर आ रही है। प्रेम में पड़े जातकों की बात करें तो प्रेम जीवन के लिए ये दिन बहुत ही अनुकूल दिखाई दे रहे हैं। हालांकि कार्यों की अधिकता के चलते प्रेम जीवन में कमी जरूर रहेगी, लेकिन आपके और प्रेमी के बीच तालमेल के चलते आप दोनों इस कमी को दरकिनार करते हुए अपने रिश्ते को और भी मजबूती देंगे। साथ ही साथ इन दिनों शादी से जुड़ी चर्चाएं भी आपके घर में शुरू हो सकती हैं। यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। परिवार और रिश्तेदारों में सामाजिक संबंध और भी मजबूत होंगे। आपकी सेहत में भी सुधार आएगा। आपको खोया हुआ सच्चा प्यार इन दिनों मिलने वाला है। आपके रुके हुए सभी काम बहुत ही तेजी से इन दिनों पूरे होने लगेंगे। साथ ही साथ इस समय आपको अपने क्रोध पर भी नियंत्रण रखने की आवश्यकता है, अन्यथा बनी हुई बात भी बिगड़ सकती है। जी हां दोस्तों, आपके जीवन में अब आपको अनेकों प्रकार के बड़े-बड़े परिवर्तन इन दिनों देखने को मिलने वाले हैं। आपको अपने दैनिक जीवन में नई खुशखबरी मिलने के योग नजर आ रहे हैं। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अब अंत होगा। पारिवारिक विवाद और लड़ाई झगड़े से भी आपको मुक्ति मिलेगी। किसी काम में किया गया प्रयास आपके लिए लाइफ चेंजिंग इन दिनों साबित होने वाला है। आपका कारोबार तेजी से उन्नति करेगा। चारों ओर से आपको खुशियां ही खुशियां इन दिनों मिलने वाली हैं। इन दिनों का समय आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होने वाला है। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में आप नए कीर्तिमान स्थापित करने में कामयाब होंगे। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को नौकरी मिल सकती है। दोस्त मददगार और सहयोगी रहेंगे। बिजनेस और ऑफिस के क्षेत्रों में आपको बहुत सारी चुनौतियां मिल सकती हैं। समाज में आपके मान सम्मान में काफी बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में जोश के साथ काम करने का आपको मौका मिलेगा। आय में बढ़ोतरी होगी। आपकी सभी इच्छाएं पूरी इन दिनों हो सकती हैं। आपके हर कार्य में सफलता की नई उमंग आपको दिखाई देगी। किसी मांगलिक कार्यक्रम में आप इन दिनों शामिल हो सकते हैं। सामाजिक कार्य में आपका मन भी इन दिनों खूब लगेगा। आर्थिक क्षेत्र में तरक्की हासिल होगी। अपने कार्य को आसानी से करते हुए आप समाज में इन दिनों अपनी अलग पहचान स्थापित करने में कामयाब होंगे। व्यापार में आपको अधिक धन लाभ होगा। आपका रुका हुआ पैसा इन दिनों आपको वापस मिल सकता है। आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी। संतान को सरकारी नौकरी मिलने का सपना भी इन दिनों पूरा हो सकता है। आपको सच्चे प्यार की प्राप्ति होगी। आपकी आमदनी में निश्चित रूप से वृद्धि होने के इन दिनों संकेत नजर आ रहे हैं। आपकी सेहत और व्यापार में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। किसी पुरानी बात की चिंता आप कर सकते हैं। प्यार के नए प्रस्ताव आपको इन दिनों अचानक मिल सकते हैं। आपको अपनी मेहनत का पूरा लाभ अब मिलने वाला है। धार्मिक कामों में आपका अधिक मन लगेगा। शादीशुदा जिंदगी में खुशियां बनी रहेंगी। संतान पक्ष से भी सभी परेशानियां दूर होंगी। इन दिनों आपको संतान प्राप्ति के भी योग नजर आ रहे हैं। संतान प्राप्ति का सुख आपको इन दिनों मिल सकता है। कुल मिलाकर आप अपना जीवन बेहतर तरीके से इन दिनों व्यतीत करने वाले हैं। यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। नौकरी और व्यापार में आपको छप्पड़ फाड़ कर धन लाभ होगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत होगी। परिवार और दोस्तों के साथ समय इन दिनों अच्छा व्यतीत होगा। आप तेजी से प्रगति करते हुए समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाबी हासिल करेंगे। आपके सभी बिगड़े हुए काम अब बनने लगेंगे, इसलिए कोई भी काम बिना डर के आप शुरू करें, आपको अवश्य ही सफलता हासिल होगी। इन्हें आर्थिक तंगी से भी अब छुटकारा मिलेगा। आप लोगों को दुख दर्द और परेशानियों से अब छुटकारा मिलने वाला है जो लंबे समय तक इनके जीवन में चले आ रहे हैं। दोस्तों, इनके सभी सपने अब इन दिनों पूरे होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए यह समय बहुत ही शुभ समय रहने वाला है। इस समय का आपको अवश्य ही लाभ उठाना चाहिए। दोस्तों, भगवान shanidev का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय shanidev अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।